हेलो दोस्तों, कैसे हो भाई आप सभी लोग? आप सभी लोगों को बहुत बहुत गुड इवनिंग। आज मैं आपके सामने फिर से एक नए क्वेश्चन, बिल्कुल ही यूनिक क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो बनाने के बाद आपको मजा आने वाला है। तो सीरियसली बताऊं तो ये क्वेश्चन बहुत छोटा है, पर कहते हैं ना कि छोटा जो है कभी-कभी परेशानी ज़्यादा क्रिएट करता है, और इसी तरह का क्वेश्चन मैं आपके सामने ये लेकर आया हूँ। क्वेश्चन बहुत सिंपल है भाई कि root under minus twelve into root under minus eight, इसका एग्जैक्ट वैल्यू क्या होगा। हमें से बहुत बच्चे लोग यहाँ पर गलती कर देते हैं, उनको ये नहीं पता होता है कि numbers root under minus twelve हो सकता भी है या नहीं हो सकता है। तो आज आपको मेरे साथ बने रहना और इस वीडियो को ध्यान से देखना है कि आखिर इस तरह का क्वेश्चन अगर आपको मिल जाए, अपने दोस्त से पूछने को मौका मिल जाए, तो आप किस तरह से आप उनको बताएंगे या किस तरह से आप समझेंगे। तो चलिए मेरे साथ बने रहिए, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि ये मैथ्स, ये क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट देने वाला है। तो चलिए इस क्वेश्चन को शुरू करने से पहले मैं एक छोटा सा चीज़ आपको बताना चाहूँगा, बहुत छोटा सा बेसिक सा चीज़ जो आपको पता होना चाहिए। नॉर्मली अगर हम लोग देखें तो नंबर का ही कितने तरह का होता है। अगर हम लोग देखें नंबर, तो नंबर दो तरह का होता है, आप तो पढ़े होंगे। First one is the real number और दूसरा कौन सा होता है, दैट इज IMAGINARY NUMBER. तो रियल नंबर भाई ऐसा होता है जो रियल होता है, जैसे कि आप जो भी नंबर लाइन पर जो भी रिप्रेजेंट करते हो, all numbers that represent on number line, जितने भी नंबर जिसको आप नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सकते हो वो सबके सब क्या कहलाते हैं भाई, रियल नंबर कहलाते हैं। पर जहां तक आप IMAGINARY NUMBER की बात करोगे तो ऐसे नंबर जो सिर्फ और सिर्फ क्या किया जा सकता है, ओनली इमेजिन किया जा सकता है, दैट डज नॉट एग्जिस्ट, ये एग्जिस्ट नहीं करता है, ऐसे नंबर को हम लोग क्या कहेंगे, IMAGINARY NUMBER के। तो आप समझ गए होंगे IMAGINARY NUMBER कहते हैं कि इसको, ऐसा नंबर जो एग्जिस्ट ही नहीं करता, वैसे नंबर को आखिर हम आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल की अगर बात करूं दोनों के, तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा भाई two four five six zero minus two minus five, कुछ भी ले लो, ये सारे के सारे क्या है, they all are real number, जो कि आपके दो तरह का होते हैं, कौन कौन से, रेशनल और इरेशनल। IMAGINARY NUMBER जो होता है वो आपका एग्जिस्ट नहीं करता है। एग्जिस्ट नहीं करने का इन द सेंस कि आप बस उसको इमेजिन कर सकते हो, और उसका एग्जाम्पल हो गया root under minus two, root under minus one, क्योंकि नॉर्मली ये नंबर ऐसा एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता, इसकी वैल्यू आप आइडेंटिफाई कर ही नहीं सकते हो अगर रूट अंडर माइनस टू अगर हम लोग दे दे तो। यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अब हम क्वेश्चन की बात करें, हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन है root under minus twelve into root under minus eight. यहाँ के अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे तो both number are imaginary number, दोनों के दोनों नंबर कौन से भाई? Imaginary Number है, और Imaginary Number आपका एग्जिस्ट नहीं करता है। तो हम इसको कैसे सोल्व करेंगे? देखो बिल्कुल सिंपल सा लॉजिक है। सबसे पहले हम इसको क्या करने वाले हैं, इसको फैक्टराइज करने वाले हैं। तो मैं इसको लिख दूं क्या है इस तरह से, two into two into three into minus one, आप समझ गए होंगे। इंटू इस वाले को भी मैं ऐसे लिख सकता हूं, two into two into two into minus one. Normally आप कर सकते हो, आप पढ़े भी होगे एक्सपोनेंट में कि आप इस तरह से किसी भी नंबर को लिख सकते हो। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब यहाँ पर देखो सिंपली अगर मैं इसको रूट से बाहर निकालूं तो टू और यहाँ पर टू, दोनों को रूट को रूट से बाहर निकाल सकता हूँ। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, two multiply root three into root under minus one into, फिर से मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ टू का पेयर करूँ तो two multiply two into root under minus one. अब यहाँ पर आपको सिंपली ये चीज़ तो पता चल गया कि यहाँ पर टू जो है जिसके ऊपर रूट नहीं है और यहाँ पर भी जो टू है इसके ऊपर भी रूट नहीं है। तो मैं इसको यहाँ पर लिख सकता हूँ कि two root three into root under minus one into two root two और into root under minus one, यहाँ पर मैं इसे लिख सकता हूँ। अब एक चीज़ देखो बच्चे लोग, यहाँ पर सिंपली आप कर सकते हो क्या कि अगर आप इलेवेंथ क्लास में पढ़े होगे, उम्मीद तो नहीं करता हूँ कि सारे बच्चे आप लोग इलेवेंथ क्लास में होगे, पर रूट अंडर माइनस वन को आप लिखोगे, रूट अंडर माइनस वन को हम लोग लिखते हैं आई, रूट अंडर माइनस वन को क्या लिखते हैं हम लोग, आई। तो ऐसे लिख दूं मैं two root three into I into two root two into I, और इस तरह से मैं देखूं तो टू को टू से अगर Multiply करूंगा तो फोर हो जाएगा, और root three into root two two अगर कर दूं तो रूट अंडर सिक्स हो जाएगा, और इंटू आई इंटू आई, इसका मतलब क्या हो गया, that is I square आ गया। यहाँ तक वैल्यू हम लोग का आ चुका है। अब मैं यहाँ पर लिख देता हूँ four root six into I square का वैल्यू कितना होगा, आई का वैल्यू आपका रूट अंडर माइनस वन है, तो इस हिसाब से आई स्क्वायर का वैल्यू होगा रूट हटकर माइनस वन, तो मैं यहाँ पर लिख दूँ माइनस वन, इसका मतलब हमारा जो वैल्यू आएगा माइनस फोर रूट सिक्स। अब यहाँ से हम लोग क्या सीखे, तो देखो एक सिंपल सा लॉजिक यहाँ पर बनता है कि नॉर्मली हम लोग कहते क्या है कि माइनस इंटू माइनस हमेशा प्लस होता है। नॉर्मली यहाँ भी माइनस है, यहाँ भी माइनस है, तो माइनस इंटू माइनस प्लस होता है। पर यहाँ पर जो वैल्यू हमारा आ रहा है, ये वैल्यू भी हमारा क्या आ रहा है, माइनस में आ रहा है। इससे हम इसको अगर फॉर्मेट में लेना चाहें तो आप ऐसे लोगे, root under minus A into root under minus B equal to minus root under A B. ये आपका फॉर्मेट बन सकता है और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अगर आप नहीं जानते होगे तो आपको बहुत मज़ा आया होगा। आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करो इस तरह के क्वेश्चन। आपके बहुत से दोस्त IMAGINARY NUMBER के बारे में नहीं जानते होंगे, उनको भी आप बताइए IMAGINARY NUMBER होता क्या है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसी तरह और भी वीडियो के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you. Channel को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है दोस्तों। Thank you.